यहां जी जाहिसी बात है और जैसा बुजी सिंगर पोर्ट से फैना आया थे उन्होंने भी कहा कि रोईज शर्मा की वज़े से ही कब जाना था और रोईज शर्मा से ही शायद कुछ ऐसी गलतिया होगी क्या हम बैटिंग के वक्त थी मैच हार गए थे I think विराट कोली के आउट होने जाने के बाद जिस साजयदारी का हमें इंतजार था जो साजयदारी जरूरी थी केल लाओन ने जरूर कोशिश की लेकिन कम मुझे लगता है कि जो एक हमने तई किया था कि एक 300 का टार्गेट पार करेंगे या क्लोस जाएंगे वो नहीं हो पाय और हमेशा जो शाजयदारी होती है जो हमने लबुशेन और ट्रेवस हेड के बीच में देखी इस प्रकार की एक कोशिश होनी बहुत जरूरी थी लेकिन देखी एक किसी खिलाडी को पॉइंट आउट करने से फायदा नहीं होता है ये टीम गेम होता है रोईज शर्मा ने बताया हम भावना को समझते है कि किसी को भी हार पसंद नहीं होती है लेकिन इस हार से सिखना चाहिए हम हमें एक तो पहले स्विकार करना चाहिए कि बड़े मैच में जब बड़ा मैच फाइनल मैच हो या से मिफाइनल मैच हो पिछले कई सालों से हम ये जीत नहीं पा रहे यह और मैच हारे जो आपकी नजर में कौन सा वो पॉइंट था या किस किस क्या जो फैसला था कि टॉस जीते हैं हारे हम बैटिंग लेंगे वो फैसला गलत था जब कि इस में इस मैदान करेकारड बता रहा था कि सेकीड बैटिंग करते वक्त आसानी होती है यह धिंक राइचरमा का जो डिसमिसल था वो टरिंग पॉइंट था किस तो बाइंडरी उसने लगा दी थी वो ओर मैक्सवल के कलाफ और इसको थोड़ा सा इन जो सिंगल मेब डॉट बॉल और जिए बाद में अच्छे पोमेंटम था उसके बाद भी आप्स हो गया एंड इं हेडन जब 2003 में वर्ल्ड कुप जीता फिर गिल्क्रिस ने जीता फिर डेविड माइकल कलार काई उसने जीते अभी वह उन ट्रावर्स हेड जीते हैं इंडिया में ऐसे कल्चर नहीं है जो इच अधर टीम को जाता है बहुत इंडिविजुल अभी है एक खलारी इतना बड़ा बोली के ओपर उसकी सेंचरी से ओपर वह ऐसे मीडिया का ऐसे हाइप था जब वह सचिंटन डूल कर रेकर्ड ब्रोक कर देंगे वह ऐसे लग रहा है जैसे वर्ल्ड कप पी वह जीत लिया तू मच हाइप उदर से ज़्यादा एटेंशन थी और कम वर्ल्ड कप कैसे जीतें नहीं है और क्यों नहीं है यह हमको नहीं अभी मौन है यह हम यह जो मॉंटी कह रहे हैं कि इस बात पर जादा कि चलिए उसके सचिंट डिल करकर रेकॉर्ड तोड़ दिया यह शमी की कितनी अच्छी वापसी हो गई शमी ने साथ विकेट ले लिए लेकिन फाइनल कैसे जी में यह होता है कि किस तरह से मात मैच जीती जाए उसके बाकी चीजों बाकी चीजों पर इतना सराउंड साउंड इतना हो जाता है जी देखिए उसका प्रेशिए मैंने कहा था कि नर्व बहुत इंपॉर्टन जिस टीम वो नर्व संभालेगी जो काबू में रखेगी उसकी होगी और हमने देखा कि किस तरह से इनिंग को पेस किया चाहरे आप गेंबाजे की बात करो किस तरह से गेंबाजे कि किस तरह की फिल्डिंगर की असीला की रही और किस तरह से Egyptians कि तीनुर में जाने के बावजूद भी जो साजेदारी रही और जो साजेदारी को जिस तरह से पेस किया वो बहुत जरूरी था और वो करने में इंडिन टीम नाकाम रही यहां श्रेया के साथ भी कुछ मायूस फैन्स हैं दिख रहे हैं हमें श्रेया आवाज मिल रही आपको मेरी सिगनल नहीं आपारा श्रेया का हमारे पास वहां पर एक के बाद एक जो जिस्टन की तैयारियां थी वो सारी तैयारियां धरी की धरी रहे गए तो जाहिए से बात है फैन्स भी मायूस हैं और जो खबर आ रही है जैसा हम रितने भी बताया कि ड्रेसिंग रूम में भी बहु कि लोगा यह से काफी प्लेयर होंगे रविचेंदर नश्वीन भी है महामध शमी भी है लेकिन उन्होंने अच्छा प्रयास किया शमी को इदर दोश देना ठीक नहीं रहेगा अच्छा वर्कप रहा भारत के लिए फाइनल हारा इसका मतलब ने कि सारा कुछ बंद हो गया स सुनते हैं फिल्डिंग बहुत अच्छा हो सकता था इस जैसे ऑस्टेलिया ने किया उन्होंने बहुत रन रोका तो उमीद यह था कि फिल्डिंग और अच्छा होगा शामी को देखा नहीं शायद कोई प्रॉब्लम है बाद में ज्यादा देखा नहीं तो कोशिश किया यही टीम है जो लगतार दस मैच जिताया है वर्ड़ गप में अब होता है कभी गदाल लग साथ नहीं देता है पीछ पे साथ नहीं होता है फिर भी अच्छा खेलिए अब क्या बोल सकते है इसमें हार तो एक्छिली नहीं है अमरेद भी हमाँसा जोटा है अमरेद फैन्स आतर यही टीम थी जिसने दस मैच जिताय थे एक मैच खराब हो गया लेकिन यही इसी टीम ने दस मैच जिताय भी थे लेकिन मॉंटी की बादिये कि वो दस मैच जीते वो इतना हाइट बन जाता है इतना विराट कोली के परफ साउंड हो गया कि जो बेसिक की मैच और फाइनल कैसे जीतना है उस पर से शायद ध्यान हट गया अम्रेट कि शुर यही हम स्टार्टिंग से बात कर रहे थे संधी पाड़िल भी कह रहे थे और हम लुबी बात ही कि शुरुआत से सब कुछ अच्छा हो रहा है जब अच्छा होता रहता है तो फिर कई चीज़े ऐसी होती है जिसको आप कवर अप करते रहे तो चलो ठीक है देख और ना जब भी हम रोई से सवाल करते थे कि रोई ताप टॉस को लेंगे नहीं अभी हम बढ़ियां खेल रहे हैं जादा माँ नहीं है उसका इंपक्ट नहीं पड़ता है तो फिर आप प्लानिंग नहीं करतो अब कंगारु कप्तान पैट कमिंस ने पिच को देखा दो दिन उन्हें रीड किया फिर उन्हें ने बनाया कि अगर मैं टॉस दूँँगा तो इंडिया को बैटिंग दूँगा टॉस हुआ रही शर्मा कहते कि हम मुझे बैटिंग चाहिए थी भाई आपको बैटिंग मिल गई उसके बाद कुछ शॉट गलत खेले भाती जो नहीं खेलन पिछ की बाद सामने आएगी आपकी तेज गिंद बाज है आपकी श्य वर्ल्ड बाज है वर्लम लास बने बाज के साथ है वो किसी पिछ पे भी रन बना सकते हैं तो फिर हम क्यों बार-बार पिछ को लेकर रां बोत है। पिश जो पिश होना क्यों स्लो पिश ही हमें लगता है कि हमें मददगार होगी जब कि पीच का इदर कुछ बात बद्धी नहीं है कि कि पीच जो थी दोनों टीम के लिए सेम पीच थी टॉस भी हमने देखा कि रोईच शर्मा चाहते थे कि बल्ले बाजी करें, पैट कमिस ने पहले ही तई किया था कि वो गेन बाजी करेंगे, तो सारी चीजे जो थी वो भारत के पक्ष में थी, लेकिन वो चीजे पक्ष में होने के बावजुद, जो प्रदर्शन होना जरूरी था, जो जिम्मेदारी लेनी ज़रूरी थी और जयसे आपने बो बिल्कुल सही कहा कि जो बेसिक्स होते है वो बेसिक्स करने में भारतीय टीम आज के इस मैच मेन चुक गए चाहे आप बॉलिंग की बैत करो चाहे बले बाजी की बात करो या चाहे फिल्डिंग की बात करो